अलो बिटा, 7th science, non-coaching class में हम अपना last chapter science का 9th chapter है, वो read कर रहे हैं ठीके यह अपना last chapter है, इसके बाद अपना half चले बस है, वो complete हो जाएगा, ठीके, उसके अलावा बिटा आपने first chapter का revision हो अच्छे से कर लिया है, यह फिर से मैंने आपके पास है, वो file बेज दिये ताकि आप किसी बच्चे ने लिख नहीं रखा है, तो आप दोबारा से लिख ले, ठीके, उसके अलावा बिटा, आपके 15 September से UT start होंगे, ठीके, उसमें आपका आएगा second and third chapter, ठीके, तब आपको second and third chapter का question answer है, या book work है, मैं उसकी PDF file है, वो आपके पास send कर दूँगी, तो अगर किसी ब पास है, जो हम 9 chapter रीड करें, इसको हम continue रखेंगे, ठीके बिटा, तो आपको ही chapter, हम दीड कर थोड़ा-थोड़ा रीड करेंगे, उसके लावा जो आपको second and third chapter है, उसको अच्छे से learn करना है, वो आपकी UT में आएगा, multiple choice question होंगे, मैंने आपको बता दिया, आप इस पर ध् आपकी बहुत ज़्यादा सीखायत होती है, कि आप 7th class वाले बच्चे जो है, UT नहीं दे रहे हैं, तो बिटा, आप UT दे क्योंकि हर एक बच्चे की report हमारे पास होते हैं, किसने UT दिया है, किसने नहीं दिया है, तो हम आपकी घर आके आपको check करेंगे, ठीके बिटा, तो से 2nd और 6th chapter का जो work है, वो आपको मिल जाएगा, और उसके बाद आप अपनी preparation करें, ठीके बिटा, तब हम आपको इसमें आगे देखते हैं, एक पार फोड़ा सा, उसके बाद मापो कल से दोनों chapter के जो PDF फाइल है, वो send कर दूँए, ठीके बिटा, तो देखो हमने soil profile पढ़न स्टार याद अपने पास 4 layer होती है, A horizon, B horizon, C horizon and bedrock, 4 अपने पास layer होती है, तो हमने top soil के बारे में पढ़ा है, जो dark color होती है, जिसमें humus present होती है, जो सड़े गले पत्ते होते हों गिर जाते हैं, उनसे ख़द बन जाती है, ठीके, यह अच्छे nutrients देती है पोड़ो को, ठीके उसके बाद हम second पे आते हैं, B horizon and sub soil पे आते हैं, below A horizon और top soil, the layer is called B horizon और sub soil, A horizon के नीचे, A horizon तो top soil है, उसके नीचे जो आता है, उसको हम क्या बोलते है, sub soil है, नहीं कि नीचे वाला जो पार्ट है उसको, इस layer में क्या होता है, इस layer has lesser amount of humus, but more amount of minerals, इसमें क्या होता है, हुमस खाद कम होता है, लेकिन इसमें minerals बहुत अच्छे होते हैं, so it is lighter in color than top soil, top soil जो होती है, उससे हलकी सी light होती है, ठीके बीटा, harder and more compact, थोड़ी सी hard होती है, ठीके, थोड़ी क्या होती है, इसमें space कम होता है, जो अपने sand particles होते हैं, उनमें, rain water collects in this layer, जो अपना बारिस का पानी होता है, इसी layer में क्या होता है, बिटा, collect होता है, इखटा होता है, अपने पास diagram दे रखा है, तो हम क्या कर रहे थे, A horizon की बात कर दे तो अपने पास क्या होता है, जिरो यानि कि अपने जो अपने plants है, उसके बाद आता है A horizon, यानि कि top soil, dark color, फिर आता है B horizon, देखो उसके बाद B horizon में क्या दिखा रहा है देखो यह light color है उसके बाद दिखाएगा C horizon यह उससे और light हो जाएगा और D horizon बाद B horizon की इस मिट्टी के नीचे बड़ी बड़ी चटाने होती है जो अपने पास soil है जो मिट्टी है जो अर्थ है वो पानी को सक करती है और यह कहां पर जाके इखटा होता है इनी बैड रोग में इखटा होता है और यह filter होते ही जाता है उपर से नीचे तक उसके बाद हम क देखो बी ओर जो बी ओरीजन आ गया सब सोल उसके नीचाता है सी ओर जनो इसको हम पोलते है पैरेंट रोग इट इस मेड आप ओप स्माल लंब सोप रोग विद क्रैक्स एंड क्रिव जे छोट छोटे पत्थरों से बनी होती है इसमें क्रैक्स होते हैं ठीक है की वज़े से ये बनते हैं ठीक है फिर आता अपने पास बैड रोग यानिकि लास्ट लेयर बिलो सी होरीजन और पैरेंट रोग इस लेयर बैड रोग इसमें कोई भी पोर्ष नहीं होता है इनकि कोई भी स्पेस नहीं होता है और इसको डिक करना इसको क्या निए गड़े बहुत ही मुस्किल होता है यानिक बहुत ही मैचनप के पाद हम इसमें क्या कर पाते हैं जगह बना पाते हैं रेन भाड़ ह Acquisी सपलर से सक बार हम आम बार रहा पानी होता है प्यूर वार्ट हमारे पीने के लिए काम आता है ठीक है बिटा तो इस पे जो basis question आई है आपके यहां पे आ रहे हैं तीन questions को आपने rough notebook में सभी questions को इस chapter को read करना है यहां तक और फिर इनको solve करना है आपने rough notebook में ठीक है बिटा मैंने बता दिया आपको क्या काम है आपका second और third chapter UT में आएगा तो उसक पीडिये में send करूंगे इसको आप अगर किसी बच्चे ने complete नहीं कर रखा है तो complete कर ले बिटा ठीक है बिटा